हरे कृष्णा, आज की कहानी में आपका हृदय से स्वागत है। राम जी और सीता जी का विवाह संपन्न हुआ। सीता जी को उनके ससुराल अयोध्या जी जाने के लिए सजाया गया। राम जी ने उनको देख अपनी आँखें बंद कर ली, मानो उनको अपने हृदय में बसा लिया हो। सीता जी उनके चरण स्पर्श करने लगी। उसी समय राम जी ने अपने चरण उठा लिए, ये कहकर कि सीता जी का स्थान चरणों में नहीं, हृदय में है। माता सीता बोली, स्वामी, स्त्री का धर्म है पति के चरण स्पर्श करे। राम जी बोले, सीते, मैं शपथ लेता हूँ इस जीवन में मैं आपके सिवा किसी भी अन्य स्त्री को सिर्फ माता के रूप में ही देखूंगा। मैं सिर्फ सीता पति ही कहलाऊंगा। वैकुंठ में महाविष्णु की तीन पत्नियां हैं, श्रीदेवी, भूदेवी और नीला देवी। परंतु राम अवतार में राम जी ने एक ही पत्नी की शपथ ली। श्रीदेवी सीता माता के रूप में लीला करने आई और राम जी ने अपनी अन्य दो पत्नियों को वैकुंठ में ही छोड़कर लीला की। राम जी और सीता जी की ये लीला हमें आदर्श दाम्पत्य जीवन की शिक्षा देती है। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।